आज चीता की घर वापसी हो रही है। लगभग साढ़े सात दशक के बाद चीता हिंदुस्तान की जमीन पर आने वाला है। हालांकि यह प्रजाति अलग है, लेकिन उम्मीद यही की जा रही है कि आज के इस नए माहौल में चीता इस पूरे जो पूरा जो पर्यावरण है उसमें ढलेगा। मध्य प्रदेश के Kuno National Park में चीता बस पहुंचने ही वाला है। हम इससे जुड़ी तमाम खबरें आपको दिखाएंगे, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिनका आज जन्मदिन भी है, वो पहुंच रहे हैं कूनो जो नेशनल रिजर्व है वहां पर, और यहां पर वो उन चीतों को उनके क्वारंटाइन के इलाके में आज छोड़ेंगे।
बस कुछ पलों का इंतजार और आज की तारीख इतिहास के पन्नों में दर्ज हो जाएगी। आज से पहले जो कभी नहीं देखा, जो पहले कभी नहीं सुना, वो आज हम और आप अपनी आंखों के सामने देखने जा रहे हैं। मध्य प्रदेश के Kuno National Park में ऐतिहासिक क्षण होगा, क्योंकि नामीबिया से करीब 8,500 किलोमीटर का सफर तय करके आठ चीते भारत पहुंच चुके हैं। ये तस्वीरें उन्हीं चीतों की है जो अब नामीबिया से भारत लाए गए हैं।
बोइंग 747 के जरिए 11 घंटे की लंबी यात्रा, और अब इसके बाद ये विमान देखिए पूरी खूबसूरती से उतरता हुआ। और ये विशेष इसीलिए है क्योंकि इसका इंतजार हिंदुस्तान को था, जिसमें आ रहे हैं हमारे मेहमान आठ चीते। ये देखिए, ये पहला था जिसमें आप देखिए शेर का मुंह बना हुआ है सामने, शेर जैसी ये शक्ल, और ये विमान अब सीधे ग्वालियर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर उतरता हुआ, और इसी में आ रहे हैं हमारे विशेष मेहमान। और यहां पर कस्टम इमिग्रेशन प्रोसेस पूरा करने के बाद, उसके बाद तुरंत इन्हें यहां से लगभग अगले 20 मिनट में एयरफोर्स के विशेष हेलीकॉप्टर्स के जरिए रवाना कर दिया जाएगा Kuno National Park में। सीधी तस्वीरें ग्वालियर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर। अब जो एक प्रक्रिया है वो होगी कस्टम की, इमिग्रेशन की, क्योंकि उनके साथ कुछ तकनीकी मशीनरी भी आ रही है।
इसे यूं समझिए, बीते चौहत्तर वर्षों के दौरान एक नहीं कई पीढ़ियां गुजर गई, लेकिन टीवी या तस्वीरों के सिवाय देश में किसी ने चीते को नहीं देखा।
ये तब है जब देश के भूभाग का आज 21.71 प्रतिशत वन क्षेत्र है, लेकिन अब नरेंद्र मोदी मौजूदा पीढ़ी और आने वाली पीढ़ियों को बड़ा तोहफा देने वाले हैं। तारीख है 17 सितंबर 2022, वक्त सुबह के दस बजकर तीस मिनट। प्रधानमंत्री मोदी रिलीज पॉइंट वन से दो चीतों को क्वारंटीन बाड़े की तरफ छोड़ेंगे। दूसरा रिलीज पॉइंट करीब 70 मीटर आगे है, जहां सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट पर प्रधानमंत्री मोदी एक और चीते को लीवर खींचकर क्वारंटीन बाड़े की तरफ छोड़ेंगे। मतलब चीतों को पहले क्वारंटीन किया जाएगा।
जो योजना है उसमें जो क्वारंटाइन नंबर वन, जो एनक्लोजर नंबर वन है, वहाँ पे आदरणीय प्रधानमंत्री जी दो चीते वहाँ पे छोड़ेंगे और उसके बाद करीब सत्तर मीटर दूर जाकर दूसरा क्वारंटाइन का एनक्लोजर है, जो रिलीज स्थान है, वहाँ पे एक चीता, तो कुल मिलाकर इस प्रकार तीन चीतों को क्वारंटाइन में प्रधानमंत्री जी छोड़ेंगे। उसके बाद जो शेष चीते हैं वो उनके जो रेस्पेक्टिव क्वारंटाइन्स हैं उसमें छोड़ दिए जाएंगे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दौरा है और क्योंकि ये दुनिया का सबसे बड़ा चीता ट्रांसलोकेशन प्रोजेक्ट है, एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप इन चीतों को लाया जा रहा है, तो उनकी सुरक्षा का भी ध्यान रखा जाना बेहद ज्यादा जरूरी है। किसी तरीके का कोई इन्फेक्शन अंदर ना चले जाए और प्रधानमंत्री का दौरा भी है तो जाहिर सी बात है नेशनल पार्क को पूरी तरीके से बंद रखा गया है। हम जिस जगह पे मौजूद है यहाँ से भी काफी अंदर इस नेशनल पार्क का मुख्य द्वार है, जहां पर चीतों की बड़ी-बड़ी पेंटिंग बनाई गई है। एक समय में वहां पे शेरों की पेंटिंग थी, क्योंकि कूनो का चयन सबसे पहले गुजरात के जो गिर एशियाटिक लायंस हैं उन्हें लाने के लिए कूनो का चयन हुआ था, लेकिन ऐसा हो नहीं सका। अब क्योंकि चीते आ रहे हैं तो शेर की जगह चीतों ने वहां ले ली है।